बिस्मिल्हे रमाने रहीम, असलाम अलेकूम, कैसे हैं आप लोग, उमीद है सब अच्छे होंगे, खुश होंगे, सर्वत किचिन में आप सब की दावत है, आज मैं बनाने जा रही हूँ, कस्टर ट्राइफल, तो चलिए देखते हैं बिस्मिल्हे रमाने रहीम, कस्टर ट्राइफल बनाने के लिए मैंने लिया है, वन लिटर दूद, फाइफ टेबल स्पून कस्टर पॉर्डर, फाइफ टेबल स्पून चीनी, कुछ केक स्लाइस, आप अपनी पसंद का कोई सा भी केक यहां पे ले सकते हैं फ्रूट्स में मैंने लिया है, ब्लाक और ग्रीन ग्रेप्स, एपल, कीवी, बनाना, स्ट्रॉबेरी, विपिंग क्रीम, और दो तरह की जेली मैंने लिया है, एक लेमन फ्लेवर है और एक स्ट्रॉबेरी है, आप अपनी पसंद की जेली बेस में रख सकते हैं बिसमे लेरमाने रहें, तो सबसे पहले हम कस्टड तयार करेंगे, तो इसके लिए मैंने लिया एक बरतन, इसमें हम डालेंगे वन लिटर मिल्क, फूल फैट मिल्क है ये, तो इसे हम पहले बॉइल करेंगे, और कस्टड पॉर्डर में मैंने थोड़ा सा मिल्क मिलाकर इसका इस तरह से गोल तैयार कर लिया है, तो ये देखिए दूद में बॉइल आ गया है, अब हम इसमें चीनी डाल देंगे, तो चीनी डालने के बाद 2-3 मिर्ट के लिए हम इसे और पका लेंगे, तो ये देखिए 2-3 मृट तक मैंने इसे चीनी के साथ अच्छе से पका लिया अब जो ये कस्टड का गोल मैंने तयार किया था इसे अच्छे से एक बार चला लेंगे ताकि इसमें कस्टड मीचे बैठे नहीं और इसमें धीरे-धीरे कस्टड गिराते जाएंगे और इसे एक हांग से चलाते भी जाएंगे फ्लेम मैंने लोटू मेडियम कर दिया है और इसे लगतार इसी तरह से चलाते जाएंगे ताकि इसमें लंस ना बने तो यह देखिए ऐसी कंसिस्टेंसे इसकी रखनी है इसे थोड़ा थिक ही रखना है ताकि ठंडा होने के बाद यचे से सेट हो सके तो यह देखिए कस्टेंसे अमारा तेयार है अब हम फ्लेम बन कर देंगे और इसे थोड़ा नॉर्मल होने के बाद से फ्रीज में रख देंगे जब तक हमारा कस्टर ठंडा हो रहा है तब तक हम क्रीम कर लेते हैं यहां पर मैंने वन कप विपिंग क्रीम लिया है इसमें हम एक चम्मत चीनी लेंगे और इसे अच्छी तरह से विप कर लेंगे तो यह देखिए बहुत अच्छे से हमारा क्रीम वीप हो गया है बिसमिल्लाइरमान जी तो अब हम कस्टर ट्राइफल को असेंबल कर लेते हैं तो इसके लिए सबसे पहले हम केक को नीचे में इस तरह से सेट कर लेंगे तो इस तरह से मैंने नीचे में केक का एक लेयर डाल दिया है इसके उपर हम औरेंज जूस इस तरह से इसमें डाल देंगे आप कोई सा भी जूस अपने पसंद कर डाल सकते हैं इसमें या अगर फ्रूट्स कैन वाला फ्रूट यूज करें तो आप उसका जूस भी समें डाल सकते हैं इसके उपर हम डालेंगे जेली स्ट्रॉबेरी का डाल दिया और ये लेमन का डाल दिया अब इसके उपर हम कस्टड डालेंगे ये देखिए कितना अच्छा थिक हो गया है सेट हो गया है कस्टड इसके उपर डालेंगे हम फ्रूट्स ग्रेप्स डाला हैपल इसके उपर डालेंगे बनाना कीवी फिर से इसके उपर हम कस्टड के एक और लेयर डालेंगे तो क्रीम को जो मैंने विप किया था उसे मैंने एक कोन में डाल लिया अब इसके उपर इससे हम थोड़ा सा कुछ डेकोरेट कर देंगे तो लेजे तयार है हमारा कस्टड ट्राइफल आप भी इसे अपने पसंद के फूर्ट के साथ जरूर ट्राइप कीजे और मुझे कॉमन सेक्शन में बताईए कि आपको कैसा लगा और अगर आपको अच्छा लगे पसंद आए तो इसे जरूर लाइक कीजे और मेरे चानल को सब्सक्राइब कीजे और शेर कीजे क्योंकि शेरिंग इस केरिंग थैंक यू